तो लकी जी, आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि आपकी mika singh से और virat kohli से मुलाकात कैसे हुई थी। सबसे पहले आप mika singh के बारे में बताएं।
mika singh की तो मैंने जो ड्राइंग बनाई थी, फिर मैं यहाँ से चित्तौड़गढ़ मेले में गया था, वहाँ पे तो पब्लिक के पब्लिक के बीच में खड़ा था मैं।
इसी प्रकार से virat kohli से आपकी मुलाकात कैसे हुई थी?
virat kohli से तो मैं जयपुर गया था, I P L चल रहे थे तब, तो उनकी जो प्रैक्टिस चल रही थी।
इनकी आप पेंटिंग देख लीजिएगा। मैं खुद इनका फ़ैन हो चुका हूं और मैं खुद इनको ऑर्डर देने वाला हूं मेरी तस्वीर के लिए। तो एक बार आप उन्हें पेंटिंग बता दीजिए। सबसे पहले देखिए आप virat kohli, देखिए हूबहू है और ये इनका पीछे जस्ट खेत दिख रहा है आपको, और पीछे वो जो आपको पहाड़ दिख रहा है वो पहाड़ हमारा चित्तौड़गढ़ किला है। और आपको जानकर के ताजुब होगा कि जिस जगह पर हम खड़े हैं यहाँ पर पहले युद्ध हुआ करते थे। अलाउद्दीन खिलजी हो चाहे अकबर हो, उनकी सेना जो भी लड़ाई करती थी, ये वही मैदान था और उसी के अंदर ये गाँव बसा हुआ। दोस्तों, आपके अपने YouTube channel A plus academy में आपका स्वागत है। मैं हूँ धीरज वैष्णव। आज मैं आपको ऐसे शख्स से मिलाने वाला हूँ जिनके हाथ की सफाई जो भी देखता है ताजुब रह जाता है। और इनके जो हाथ की इतनी सफाई है किसी तस्वीर को बनाने के लिए, virat kohli और mika singh इनकी तारीफ़ कर चुके हैं। ये mika singh से मिल चुके हैं, virat kohli से ऑटोग्राफ लिया हुआ है और उन्होंने भी इनकी जम कर के तारीफ़ करी थी। तो चलिए मैं मिलाता हूँ ऐसे शख्स से जो बिल्कुल एक छोटे से गाँव से आते हैं और खेतीबाड़ी करते हैं। उनको कुछ नहीं पता है दुनिया के बारे में ज़्यादा, बट उनका हाथ उनकी पहचान है, उनके हाथ की जो कलाकारी है वो उनकी पहचान है। तो इसी के साथ एक बार हम बात करते हैं हमारे लकी कुमावत से। तो सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम लक्की कुमावत है, मैं बिड़गास गांव का रहने वाला हूँ, चित्तौड़गढ़ राजस्थान का हूँ। और
आ, मतलब आपकी जो ये पेंटिंग्स है, तो मुझे बताइए कि आपने कब शुरू करी थी सबसे पहले तो?
पेंटिंग तो मैंने जब से मैं नाइन्थ टेंथ से मतलब ये ड्राइंग स्टार्ट कर दी थी, और बचपन से पेंटिंग बनाने का बहुत शौक़ था मेरा। लेकिन जैसे जैसे मैं पेंटिंग बनाता गया उससे अच्छी मतलब ये।
तो अभी आप जैसे कहाँ तक पढ़े लिखे हैं?
मैं भी ट्वेल्थ ट्वेल्थ पास आउट हूँ।
अच्छा, बारहवीं करी आपने, ठीक है।
हाँ
तो उसके बाद अभी आप खेती बाड़ी कर रहे हैं जी।
हाँ,
तो एक बार इनकी आप पेंटिंग देख लीजिएगा। मैं खुद इनका फ़ैन हो चुका हूं और मैं खुद इनको ऑर्डर देने वाला हूं मेरी तस्वीर के लिए। तो एक बार आप उन्हें पेंटिंग बता दीजिए। सबसे पहले देखिए आप virat kohli, देखिए हूबहू है और ये इनका पीछे जस्ट खेत दिख रहा है आपको, और पीछे वो जो आपको पहाड़ दिख रहा है वो पहाड़ हमारा चित्तौड़गढ़ किला है। और आपको जानकर के ताजुब होगा कि जिस जगह पर हम खड़े हैं यहाँ पर पहले युद्ध हुआ करते थे। अलाउद्दीन खिलजी हो चाहे अकबर हो, उनकी सेना जो भी लड़ाई करती थी, ये वही मैदान था और उसी के अंदर ये गांव बसा हुआ, उसी के अंदर हम यहाँ पर अभी इनका इंटरव्यू ले रहे हैं हम लकी जी का। तो ये देखिए हूबहू as it is Virat Kohli की इन्होंने जो है तस्वीर बनाई है। इसी प्रकार से इनके पास बहुत सारी तस्वीर है, एक एक करके मुझे बता दीजिए।
देखिए, बताने का मकसद ये है कि आपको कम से कम एक बार बिलीव हो जाए कि किस तरीके से, ये देखिए आप, ठीक है ना, कलर पेंसिल से आप जैसा कहेंगे ये आपकी हूबहू तस्वीर बना लेंगे।
ये कलर पेंसिल से बनी, पेन से बनाई थी ये वाली।
ठीक है, आप और बताइएगा इनको। ये देखिएगा, ये इनका देखिए एक्चुअल में खेती बाड़ी करते हैं और इनको ज़्यादा समय नहीं मिल पाता है, फिर भी ये समय निकाल करके काम करते रहते हैं। ये इस पर हंसराज जी की तस्वीर है, देखिए।
ये हंसराज
इसी प्रकार आगे बताइए आप, अमिताभ जी की है और उन्हें आप उधर दिखा दीजिए आप, ये देख लीजिए। इनको कोई भी अगर ऑर्डर देता है ऐसे तो ऑर्डर देता है तो ये बनाते हैं उनकी तस्वीर और हूबहू बना लेते हैं। ठीक है, आप इन्हें रखिए एक बार। तो लकी जी, आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि आपकी mika singh से और virat kohli से मुलाकात कैसे हुई थी। सबसे पहले आप mika singh के बारे में बताएं।
mika singh की तो मैंने जो ड्राइंग बनाई थी, फिर मैं यहाँ से चित्तौड़गढ़ मेले में गया था, वहाँ पे तो पब्लिक के पब्लिक के बीच में खड़ा था मैं, तो वहाँ से आगे तो कोई स्टेज पे जाने ही नहीं दे रहा था, लेकिन मैंने जो पेंटिंग है वो ऊपर की थी, तो mika singh की जो नज़र है वो डायरेक्ट मेरी पेंटिंग पे पड़ी थी। फिर उन्होंने वो ऐसे ही बस सॉन्ग मतलब गाना गाते हुए मेरे को ऊपर बुला लिया कि लक्की आप जो भी हो मतलब ऊपर आ जाओ। तो फिर मैं ऊपर गया और उनको पेंटिंग गिफ्ट की थी वहाँ।
अच्छा, तो वो पेंटिंग अभी उनके पास है अभी?
हाँ, पेंटिंग वो उनके साथ में ले गए।
जी। और इसी प्रकार से virat kohli से आपकी मुलाकात कैसे हुई थी?
virat kohli से तो मैं जयपुर गया था, I P L चल रहे थे तब, तो उनकी जो प्रैक्टिस चल रही थी तो वहाँ पे वहाँ पे देखा मैंने उनको, तो फिर वहाँ पे गया virat kohli से, फिर उनके मतलब जो पेंटिंग बताई थी उनको उनको बहुत पसंद आई थी, उन्होंने मेरे को ऑटोग्राफ भी दिए पेंटिंग।
तो आप वहाँ पर जैसे गए थे तो प्रैक्टिस कर रहे थे कहीं ना कहीं, तो आप डायरेक्ट जाके मिल रहे या आपको परेशानी आई थी उनसे मिलने के लिए?
नहीं, परेशानी तो कुछ नहीं है, बस ऐसे वहाँ तक पहुँचने में थोड़ी दिक्कत आई थी, बाकी जब उनके सामने गया था मैं तो उनको पेंटिंग दिखाते ही वो मतलब बोल दिया उन्होंने कि वाह इनको आने दो यहाँ पे।
जी बिल्कुल। तो mika singh ने इनको स्पेशली सपोर्ट किया है। इन उनकी जो टीम थी उनके मेंबर को बोला था कि ये भाई लकी है और इनका सपोर्ट करे, कैसे भी करके इसको सोशल मीडिया पर लाए। देखिए, वो इतने बड़े कहीं ना कहीं एक artist है mika singh, सिंगर है कि वो इन चीज़ों को लेकर के सोशल मीडिया पर नहीं डाल सकते, लेकिन उन्होंने अपने जो टीम थी उनसे गुजारिश ये करी थी कि ये लकी है और इसका कहीं ना कहीं आप जो है सोशल मीडिया पे इसका जो पिक है, जो मेरा बनाया है पिक, इसको कहीं ना कहीं वायरल कराए ताकि ये बच्चा जो है फेमस हो और इसके कहीं ना कहीं आगे जा कर के जो है ऑफ़र आने लगे अच्छे अच्छे। तो मेरी भी आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी, आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है, भाई को सपोर्ट करें। भाई खेती बाड़ी करता है तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों से बढ़कर के आगे अपना जो हुनर है, असली जो पहचान है, उसको बनाए रखे। तो इसके लिए आपका साथ बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप चाहे तो ऑर्डर कर सकते हैं, भाई आपको ऑनलाइन भेज देगा। मैं इनको सब तरीके बता दूंगा। जहाँ पर आपने किसी की पेंटिंग बना कर दी हो, ऐसा कुछ मौका?
ऑर्डर तो ऐसे है कि कोई मिलने वाला हो तो वो बोल देता है कि यार मेरे पेंटिंग बनानी, तो वह उसकी बना देता हूँ। बाकी एक दो प्रोग्राम हुए हमारे यहाँ, तो वहाँ पर कुछ बड़े अधिकारी भी थे, तो गांव के मेरे फ्रेंड और जो बड़े बुज़ुर्ग थे उन्होंने कहा कि तू इतनी शानदार पेंटिंग बनाता है तो उनकी पेंटिंग बना जो उनको फिर हम वो गिफ्ट करें। तो मैंने फिर उनकी पेंटिंग भी बनाई, वहाँ पे गिफ्ट की थी।
देखिए, सबसे पहली ख़ास बात यह है कि मैं इनका इंटरव्यू इसलिए ले रहा हूँ कि ये बहुत ही साधारण गांव से बिलोंग करते हैं। मैं जिस गांव में भी बैठा हूँ, आप मान के चलेगा कि इसके अंदर आठ दस घर है, ज़्यादा घर नहीं है और कोई भी मकान ठीक ठाक स्थिति में नहीं है और इनके घर की कंडीशन भी कुछ ऐसी ही है। तो इसीलिए और मेरे को ख़ास तौर से जब इन्होंने ये इन्होंने mika singh से मुलाकात करी थी स्टेज पे जा कर के, आपको स्क्रीन पे फ़ोटो दिख रहा होगा, तो उस टाइम पे मेरे को तीन चार मेरे फ्रेंडों ने कॉल किया था कि भाई ये भाई कौन है यार, इसको हमने ढूंढा लेकिन हमें मिल नहीं रहा इसका एड्रेस। तो मैंने उस टाइम पे सीरियस नहीं लिया था, लेकिन जब एक दो का और कॉल आया था तो मुझे लगा कि मुझे इनको ढूंढना चाहिए। तो फिर आप मान के चलिएगा कि कम से कम सौ किलोमीटर हम यहाँ पर चलते हुए आए हैं, इनको ढूंढा है हमने, इनसे कांटेक्ट हुआ है। और अभी जब गांव में आके देखा तो वाकई हालात कुछ अलग है। मैंने सोचा था कि कहीं ना कहीं फैमिली बैकग्राउंड अच्छा होगा, लेकिन विपरीत स्थितियाँ हैं यहाँ पर। देखिए, इनका नाम लकी कुमावत है। कुमावत समाज का अगर इतिहास उठा करके देखें हम तो कहीं ना कहीं जितने भी महल बने हैं, राजा महाराजाओं के महल बने हैं, चाहे कोई बावड़ियाँ हो, कुछ भी हो, तो वो जो नक्काशी है, वो कलाकारी है, वो कुमावत समाज के लोग ही करते थे। और उन्हीं जो हाथों की जो कलाकारी है कहीं ना कहीं इनके पास भी है, लेकिन इनका काम थोड़ा अलग है कि ये जो है पेंटिंग बनाते हैं, हूबहू पेंटिंग बनाते हैं। ठीक है, तो मेरा आप सभी से कुमावत समाज से सबसे पहले निवेदन रहेगा कि आप इस भाई को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। उसके बाद गांव वाले, और उसके बाद चित्तौड़ वाले, उसके बाद राजस्थान वाले, और फिर पूरे हिंदुस्तान की बारी है, सब इस भाई को सपोर्ट करें।